Hello guys, welcome to my technovedant channel. अगर आज आप एंड्रॉयड का बजट फ़ोन लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको स्टोरेज प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है, क्योंकि आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में सारी एप्लीकेशंस इंस्टॉल करना चाहते हैं पर आपको स्टोरेज उतनी नहीं मिलती। फिर आप उस टाइम सिर्फ कुछ ही एप्लीकेशंस को इंस्टॉल करते हैं। पर अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप अपने इंटरनल और SD card की स्टोरेज को यूज़ करे बिना अपनी फेवरेट एप्लीकेशंस को इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आप इस ट्रिक के बारे में और जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और फ्रेंड्स, मैंने डिस्क्रिप्शन में अपने सोशल साइट्स के लिंक दिए हैं जिसे फॉलो करके भी आप मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। फ्रेंड्स, आपके लिए मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाता रहता हूं और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और आप ये जो बेल के आइकॉन को देख रहे हैं इसको एनेबल करना ना भूलें, जिससे आपको मेरे न्यू वीडियोस की अपडेट मिलती रहेंगी। So let's start. सबसे पहले आपने गूगल प्ले स्टोर में आना है और ऊपर सर्च बार में टाइप करना है Hermit. ये टाइप करने के बाद आपके पास एप्लीकेशंस की ये जो लिस्ट ओपन हो गई है, जो फर्स्ट एप्लीकेशन आपको शो कर रही है Hermit Lite Apps Browser, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। फ्रेंड्स, इसकी 4.5 की रेटिंग है, 100,000 इसके डाउनलोड्स हैं। यहाँ से आपने इसको इंस्टॉल करना है। इसमें जो आपकी एप्लीकेशन होंगी वो पूरी वेब बेस्ड एप्लीकेशन होगी। इंस्टॉल होने के बाद यहाँ से आपको इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको इसका इंटरफेस कुछ ऐसा दिखाई देगा। सबसे पहले मैं आपको इसकी कुछ सेटिंग्स के बारे में बता देता हूँ। आप राइट साइड में ये जो 3 डॉट्स देख रहे हैं, जैसे आप इसमें टैप करेंगे उसके बाद आपके पास दो ऑप्शन आएगी, refresh notification, add to home screen. Add to home screen के लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ से अपने क्रिएट करने पड़ेंगे लाइट ऐप्स को, वो मैं भी आपको समझाता हूँ। और ये जो लेफ्ट साइड में आप 3 बार्स देख रहे हैं, यहाँ पे टैप करने के बाद आपके पास ये सेटिंग की ऑप्शन है, इसमें क्लिक करना है। सेटिंग्स में जाने के बाद सबसे फर्स्ट ऑप्शन आ रही है थीम्स। यहाँ से आप थीम को सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी ये बाय डिफॉल्ट डे पे सेट है, आप जैसे ही इसे नाइट पे सेट करेंगे तो इसका कलर थोड़ा डार्क हो जाएगा। और उसके नीचे फ्रेंड्स ये कुछ सिंपल सी ऑप्शन है जिसे आप एक बार ज़रूर देख लीजिए, अपने अकॉर्डिंगली इसको सेट कर लीजिए। अब यहाँ से प्रीमियम में जाते हैं। अगर आप इस एप्लीकेशन को परचेज करना चाहते हैं तो अपग्रेड टू प्रीमियम पे क्लिक करिए और उसके बाद फिर से आपको अपग्रेड टू प्रीमियम पे क्लिक करना है और 320 पे करके आप इस एप्लीकेशन को परचेज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपके ऊपर डिपेंड करता है आप इसको परचेज करना चाहते हैं कि नहीं। इस एप्लीकेशन का अब मैं आपको वो फीचर बताता हूँ जिससे आप अपनी फेवरेट एप्लीकेशंस को इंस्टॉल कर सकते हैं और वो भी SD card और Internal storage को यूज़ किए बिना। यहाँ से बैक करके आपको अपनी एप्लीकेशन के अंदर आना है। नीचे ये जो प्लस का आइकॉन देख रहे हैं और ये जो लिखा है create your first lite app now, आप दोनों में से किसी को भी क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही मैंने ये प्लस के बटन पे टैप करा, टैप करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे अभी ऑप्शंस आएंगी। ये देखिए मोस्ट पॉपुलर जो ऐप्स है आप यहाँ से डायरेक्ट इंस्टॉल कर सकते हैं। नीचे आएंगे तो सोशल्स के अंदर आपको 14 लाइट ऐप्स मिलेंगे और नीचे आएंगे तो यहाँ पे सर्च के अंदर आपको 6 लाइट ऐप्स मिलेंगे।
न्यूज़ की एप्लीकेशंस भी है, sports, technology, banking and financial, education, entertainment, tool and productivity, food, travel, photography, shopping, email, storage. Friends, आपको 100 प्लस ऐसी एप्लीकेशंस मिल रही है जिससे आपको इंस्टॉल करना है और आपकी स्टोरेज भी बिल्कुल यूज़ नहीं होगी। Facebook, Facebook Messenger, Twitter और यूट्यूब एप्लीकेशन के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स, इंस्टॉल करने के बाद इन सब का साइज़ अराउंड 250 MB हो जाता है। और अब आपको यहाँ पे सिर्फ एक क्लिक करना है और विदाउट आपकी स्टोरेज को यूज़ करे बिना ये इंस्टॉल हो जाएगा। अभी मैं आपको फेसबुक पे क्लिक करके दिखाता हूँ कि विद इन अ सेकेंड्स ये देखिए डाउनलोड होके इंस्टॉल भी हो जाएगा और उससे आपकी स्टोरेज भी बिल्कुल यूज़ नहीं होगी। जैसे ही मैंने इधर क्लिक करा, नीचे ये देखिए प्रोसेसिंग स्टार्ट हुई और ये नीचे लिखा गया downloaded and install Facebook in 0.917 seconds. अब मैं आपको अपनी होम स्क्रीन पे लेके चलता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फेसबुक का मेरा आइकॉन आ गया है। यहाँ पे जैसे ही मैं टैप करूंगा, टैप करने के बाद डायरेक्ट ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। यहाँ से लॉगिन करने के बाद आप इस फेसबुक को इजीली यूज कर सकते हैं। स्क्रीन को होल्ड करके आपने लेफ्ट साइड मूव करना है और जैसे ही आप लेफ्ट साइड मूव करेंगे, देखिए कितनी सारी ऑप्शंस आ चुकी है। यहाँ से आप ब्लॉक एड्स भी कर सकते हैं, ब्लॉक पॉपअप भी कर सकते हैं। जो बीच में मालवेयर एड्स आती है आप उनको यहाँ से ब्लॉक कर सकते हैं। और आपको यहाँ पे काफी ऐसे फीचर्स मिलेंगे जिससे आप इसको और कस्टमाइज कर सकते हैं। एक और फीचर के बारे में मैं आपको बताता हूँ। Wikipedia के बारे में आप सब जानते होंगे। यहाँ पे सिंपल टैप करने के बाद ये नीचे प्रोसेसिंग स्टार्ट हो गई और ये देखिए Wikipedia भी इंस्टॉल हो गया। Wikipedia पे जो भी आप रीड करना चाहते हैं, जिस टॉपिक पे भी आप पढ़ना चाहते हैं, आप यहाँ पे सर्च करिए। लैंग्वेज सिलेक्ट करने के बाद ओपन होने के बाद आप देख रहे हैं इसके ऊपर ये जो आ रहा है Wikipedia लिखा हुआ और Wiki loves earth photo. Scroll down करेंगे तो यहाँ पे नीचे काफी सारे लिंक्स आ रहे हैं, ऑप्शंस आ रही है। इसके अंदर एक रीडर का फीचर है जिसपे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास सिर्फ ये आर्टिकल आएगा जो आपने रीड करना है। अभी मैं आपको करके दिखाता हूँ। स्क्रीन पे आपने होल्ड करना है और लेफ्ट साइड इसको मूव करना है और ये देखिए जो ऑप्शन आ रही है रीडर, जैसे ही इसमें क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके पास सिर्फ वही आर्टिकल आएगा। इसमें ना तो कोई एड्स आएगी ना तो कोई लिंक आएंगे। जो आप पढ़ना चाहते हैं आपके पास सिर्फ वही आर्टिकल यहाँ पे शो करेगा। ये रीडर की ऑप्शन बहुत अच्छी है। आप अपनी किसी भी वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं और रीडर पे क्लिक करने के बाद आप सिर्फ उस आर्टिकल को रीड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, इस एप्लीकेशन में एक फीचर हो रहा है कि आप अपने क्रिएट कर सकते हैं लाइट एप्लीकेशन को। आप ऊपर ये जो लिंक देख रहे हैं क्रिएट your own, जैसे आप यहाँ पे टैप करेंगे आपको सिंपल URL search करना है। अभी मैं आपको एक एग्जांपल करके दिखाता हूँ। मैं अपने चैनल का URL यहाँ पे टाइप करूंगा। मैंने अपने चैनल का URL type कर दिया और उसके बाद मैंने ये एरो के बटन पे प्रेस करा। उसके बाद अभी मेरा ये चैनल यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, यूट्यूब में मेरा चैनल ओपन हो गया। ये नीचे जो आप बटन देख रहे हैं, जैसे ही मैं इसमें टैप करूंगा यहाँ पे ऑप्शन आ गई। इसको मैं अपने अकॉर्डिंगली यहाँ से रीनेम कर देता हूँ, technovedant.
यस, नीचे के सारे लिंक आपने एज it is रहने देने, कोई चेंजेस नहीं करने। क्रिएट अ लाइट ऐप पे आपने टैप करना है। ये देखिए मेरा लाइट ऐप क्रिएट हो चुका है। अब ये जो आप 3 बार्स देख रहे हैं, आपने यहाँ पे टैप करना है और उसके बाद आपको लाइट ऐप्स में टैप करना है। टैप करने के बाद ये देखिए थर्ड ऑप्शन जो है technovedant, इसके आगे जो 3 डॉट्स हैं यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको ऐड टू होम स्क्रीन पे टैप करना है। जैसे ही आप टैप करेंगे, अब मैं आपको अपनी होम स्क्रीन पे लेके चलता हूँ। ये देखिए यहाँ पे technovedant मेरा शो कर रहा है। अब ये सिंपल सा शॉर्टकट बन चुका है। जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा सीधा मेरा चैनल ओपन हो जाएगा। इसी तरह से अगर आपकी कोई वेबसाइट है, आपका कोई चैनल है या फिर कोई भी ऐसे सोशल मीडिया अकाउंट है जो यहाँ की लिस्ट पे शो नहीं कर रहा, आप उसका शॉर्टकट क्रिएट कर सकते हैं। तो देखा आपने कितनी सिंपल और इजी एप्लीकेशन है जिससे आप अपनी फेवरेट लाइट ऐप भी क्रिएट कर सकते हैं और जो इस लिस्ट के अंदर ऐप्स है आप उनको भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिए। मुझसे कुछ भी पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करें। नेक्स्ट वीडियो के साथ मैं आपको ज़रूर मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद।
Bitch, I wanna party like Chris Farley.